हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो जैसा कि जानते हैं, छठी JPSC सिक्स मेंस का जो एग्ज़ाम है वो 28 जनवरी से शुरू होने वाली है। तो उस कल का क्या अपडेट रहा और क्या परीक्षा होगी या नहीं होगी, इस संबंध में जानकारी दे रहा हूँ। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स नहीं लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूलें। तो क्या है हेडलाइंस, ये है आपको प्रभात खबर का। तो राज्यपाल ने जेपीएससी अध्यक्ष को बुलाया, परीक्षा की जानकारी ली। तो राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने शुक्रवार को जेपीएससी के अध्यक्ष डॉक्टर ए के चट्टराज को राजभवन बुलाया। उन्होंने अध्यक्ष से छठी सिविल सेवा परीक्षा व विश्वविद्यालय शिक्षक नियुक्ति के संबंध में अद्यतन जानकारी ली। मालूम हो कि छठी सिविल सेवा मुख्य परीक्षा 28 जनवरी से राजधानी के 27 परीक्षा केंद्रों पर होने जा रही है। इसमें सत्ताईस हज़ार एक सौ उम्मीदवार शामिल हो रहे हैं। इधर कई छात्र संगठनों ने छठी सिविल सेवा मुख्य परीक्षा स्थगित करने की मांग को लेकर नेता प्रतिपक्ष हेमंत सोरेन से मुलाकात की। इससे पूर्व छात्र संगठन विधानसभा अध्यक्ष दिनेश उरांव सहित विधायक शिव शंकर उरांव व राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मिलकर ज्ञापन सौंप चुके हैं। कार्मिक सचिव से मिले छात्र। इधर जेपीएससी द्वारा ली जा रही गलत जानकारी को लेकर छात्रों का प्रतिनिधि मंडल शुक्रवार को कार्मिक सचिव के के खंडेलवाल से मिला। विद्यार्थियों ने तथ्यों के साथ कई जानकारियां दी। विद्यार्थियों ने बताया कि छात्र नवनीत रंजन ने दो साल पहले पीटी की परीक्षा दी थी। आयोग ने लिंक भी दिया था, जिसमें आयोग ने कहा था कि लिंक के जरिए एडमिट कार्ड मिल जाएगा। वेबसाइट पर नो योर एडमिट कार्ड पर क्लिक करने से सारी जानकारी मिल जाएगी। उस छात्र का पीटी क्रमांक में क्रमांक चार सौ बत्तीस था, लेकिन आयोग ने उसका क्रमांक चार सौ इकतीस कर दिया, जो फेल बता रहा। कार्मिक सचिव आश्वासन दी इस समस्या का निदान जल्द किया जाएगा। और क्या है, जेपीएससी का जो कोर्ट में मामला था सुनवाई अब अट्ठाईस को होगा। तो छठी जेपीएससी पीटी परीक्षा के रिजल्ट को निरस्त करने को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई अब 28 फरवरी को होगी। चीफ जस्टिस अनिरुद्ध बोस की अध्यक्षता खंडपीठ में शुक्रवार को इस मामले में आंशिक सुनवाई हुई। जेपीएससी की मुख्य परीक्षा 28 फरवरी से होने वाली है। पवन कुमार पांडे की ओर से याचिका दायर कर जेपीएससी की पीटी परीक्षा को चुनौती दी। कहा गया कि पीटी परीक्षा में गड़बड़ी हुई है। विज्ञापन निकलने के बाद तीन बार संशोधन किया गया। कुल निर्धारित सीट पर पंद्रह गुना से अधिक अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया। और भाजपा के नेता लोग क्या कह रहे हैं, तो हेमंत रोजगार विरोधी युवाओं को बरगला रहे हैं। तो भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि 2016 से जेपीएससी बहाली प्रक्रिया दो बार हेमंत सोरेन ने बाधित कर नियुक्ति प्रक्रिया को रुकवाया है। जेपीएससी ने कोटिवार रिक्त पंद्रह गुना सफल अभ्यर्थियों की मुख्य परीक्षा के लिए इक्यावन सौ अड़तीस उम्मीदवारों को चयन किया। कोटिवार परिणाम घोषित करने के बाद आरक्षित वर्ग के कई अभ्यर्थियों का कट ऑफ मार्क्स अनारक्षित श्रेणी के कट ऑफ मार्क्स से अधिक होने पर कई विद्यार्थी संगठन व निर्वाचित जनप्रतिनिधियों के द्वारा आपत्ति दर्ज की गई थी। पिछले बजट सत्र में विधायकों की मांग पर ही जेपीएससी की परीक्षा प्रक्रिया रोका गया। सरकार द्वारा महाधिवक्ता का राय प्राप्त करते हुए संकल्प पचपन सौ बासठ दिनांक उन्नीस चार सत्रह निर्गत किया। इसके बाद प्रारंभिक परीक्षा पूर्व घोषित परिणाम के आरक्षित श्रेणी के वैसे अभ्यर्थी जिनका प्राप्तांक अनारक्षित श्रेणी के चयनित किए गए पंद्रह गुना अभ्यर्थियों में सबसे अंतिम स्थान पर अभ्यर्थी के प्राप्तांक के समान अथवा उससे अधिक है तो ऐसे सभी उम्मीदवार को मुख्यमंत्री मुख्य परीक्षा के लिए सफल माना गया। सरकार के पक्ष को उच्च न्यायालय ने भी स्वीकारात्मक स्वीकार किया। जेपीएससी द्वारा संशोधित परीक्षा फल को सही ठहराया। इस परीक्षा फल के बाद अब वे भी मुख्य परीक्षा से बाहर है जिन्हें निर्धारित न्यूनतम अर्हता अंक प्राप्त नहीं हो पाया है। हेमंत सोरेन ऐसे उम्मीदवार का साथ देकर आरक्षित सभी कोटि सक्षम उम्मीदवार दावेदारी को बाधित कर रहे हैं। इससे उनका छात्र विरोधी और युवा विरोधी और रोज़गार विरोधी चेहरा सामने आ गया है। ये भाजपा के लोग हेमंत सोरेन पर आरोप लगा रहे हैं। और हालाँकि क्या मतलब एक बचाव का तरीका है, जिस तरह सरकारें भी पहला तो गलती ये हुआ है कि आपको ये सब मामले जेपीएससी का है और फैसले लिए गए, आपको विधानसभा में या महाधिवक्ता की राय ली गई, ये सब तरीके सही नहीं है। बार बार जेपीएससी गलती कर रहा है, अगर ये शुरू से ही पंद्रह गुना रिज़ल्ट निकाल देता तो इतनी बड़ी बवाल नहीं होती। और जहाँ तक बात है राज्यपाल से मिलने का, तो लोग कह रहे थे राज्यपाल को किस लिए बुलाया है जेपीएससी, तो सभी लोग जानते हैं कि कुछ राज्यपाल है जो कि उनको लोग सोच रहे थे कि वो स्थगित करने करना ऐसा हो ही नहीं सकता। अब अब परीक्षा नहीं रुकेगी, हर हाल में होगी, चाहे बाद में कुछ भी हो। तो जो लोग परीक्षा देने निकल गए वो अपनी तैयारी पूर्ण रूप से कि उनकी परीक्षा पूरी होगी। और जहाँ तक बात है कि राज्यपाल ने यही कहा कि आप इसको गड़बड़ियों को सुधारे, उन्होंने स्वीकार किया जेपीएससी ने कि हाँ गलतियाँ तो हुई है। और ये जो कोर्ट का जहाँ तक मामला है, तो कोर्ट तो आप लोग भी जान रहे हैं कि हम तो कि कोर्ट भी इस मामले में कोई सीरियस नहीं है उतनी, और कोर्ट की रवैया भी खासकर एक सप्ताह से काफ़ी मतलब पक्षपातपूर्ण लग रहा है। तो इसलिए कोर्ट पर ज़्यादा अट्ठाईस को सुनवाई हो ना उसे अब कोई असर होने वाला है नहीं, क्योंकि परीक्षा शुरू हो जाएगी। तो आप लोग अपना तैयारी, और जहाँ तक बात है जो इसके राज्यपाल के मिलाने के बाद क्या किया जेपीएससी ने, तो ये एक नोटिफिकेशन आया है, इसको आप देख सकते हैं वेबसाइट पर। अगर कोई गड़बड़ी है तो सूचित किया जाता है। हेल्पलाइन नंबर है ज़ीरो सिक्स फाइव वन बाईस तेरह जीरो जीरो नाइन ये दिया है। छब्बीस एक उन्नीस और तथा सत्ताईस एक नौ बजे से शाम छः बजे तक खुला रहेगा। आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। जिनको किसी भी प्रकार की दिक्कत हो, फोटो नहीं आया, साइन नहीं आया या किसी भी प्रकार का रोल नंबर का विषय का गड़बड़ियाँ हैं, तो आप इसको बताएँ, हो सकता है सुधार करें, क्योंकि राज्यपाल से मुलाकात करने के बाद उन्होंने आश्वासन ज़रूर दिया है, तभी ये आया है प्रेस विज्ञप्ति।
तो सबसे बड़ी परेशानी यही रही, जब परीक्षा होनी ही थी तो फिर इतने कितने लोग काफ़ी डिस्टर्ब हो गए तो उनको पढ़ाई बाधित हुई और अचानक जो परीक्षा हो रही है। तो ये पूरा मामला मिला जुला कर ग्यारह दिन में खासकर परीक्षा के लिए अच्छा नहीं रहा। और अगर गलतियाँ हुई है इतने बड़े पैमाने पर तो क्या इतनी जल्दी सुधर जाएगी, लेकिन अब कोई मतलब नहीं रहा, परीक्षा होगी। और सेकंड के लिए पेपर के लिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो डालूँगा और आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। पेपर टू हिंदी के लिए खास क्योंकि अट्ठाईस तारीख को ही है। फिर उनतीस तारीख को मैं इसी तरह क्वेश्चन है जो कि मेन मेन डालता रहूँगा, जिससे आप रिवीजन कम से कम कर सकें। और सभी परीक्षा देने वाले लोगों को बधाई, क्योंकि अब कोई चारा भी नहीं, जिनको नहीं भी देने का मन है और देना पड़ रहा है तो आप उसको थोड़ा देख लें। और परीक्षा क्योंकि जिनकी तैयारी पहले से उनका तो कोई असर नहीं होगा, जो नए हैं उनका असर ज़्यादा किया है। तो इसी खबर के साथ धन्यवाद आप लोगों का।